मुलायम चेहरा खिला खिला चेहरा कैसे पाए? आज मैं आपको एक स्क्रब batane wali हूँ। इस स्क्रब से सिर्फ आपके एक ही बार में लगाने से आपका चेहरा जो है वो बिल्कुल खिल जाएगा। आपके चेहरे के दाग धब्बे बिल्कुल दूर हो जाएंगे और चेहरे में एक ऐसी चमक आएंगी कि आप इसको लगाने के बाद बोलेंगे वाह क्या स्क्रब है। तो देखिए, सबसे पहले हमको क्या लेना है यहाँ पर, मसूर की दाल। आप मसूर की दाल को कह लीजिए Soundarya ki Rani। ये Soundarya ki Rani है, ये दालों की रानी है, इसलिए हम यहाँ पर ले रहे हैं सबसे पहले मसूर की दाल। ये लाल कलर की होती है, है ना। और दूसरी चीज़ हमको लेना है चावल। आप अपने घर में जो भी चावल खाते हो आपको वो ले लेना है। अ, लेकिन ये याद रखिए कि चावल यानी कि ज़्यादा बासमती ना हो, मतलब सादा वाला हो, है ना। तो हमको क्या करना है, एक मिक्सर के जार में सबसे पहले ले लेना है मसूर की दाल। भाई मसूर की दाल कितनी लेनी है आपको, वो लेनी है चार चम्मच, ठीक है। आप मान लीजिए अगर एक कटोरी मसूर की दाल ले रहे हो तो आपको चावल चावल की क्वांटिटी लेना है आधी कटोरी, ठीक है। तो इनको हमको क्या करना है, जैसे मैं अभी यहाँ पर चार चम्मच चावल ले, ये मसूर की दाल ले रही हूँ, तो मैं यहाँ पर दो चम्मच चावल लूँगी, ठीक है। और इनको ना अच्छा बारीक हमको मिक्सर में पीस लेना है। पीसने के बाद इसको हम छान भी लेंगे, क्योंकि इसको छानना इसलिए ज़रूरी है कि ये जो बारीक बारीक यानी कि मोटा नहीं रहना चाहिए, है ना, नहीं तो रैशेस भी हो सकते हैं, क्योंकि आपको चावल पता है कैसे होता है ना। तो इसलिए हम इसको मैदा छन्नी से, चाय छन्नी से छान लीजिए, ठीक है। छानने के बाद हमको इसकी क्वांटिटी चाहिए अभी के लगाने के लिए एक चम्मच से दो चम्मच। आप इसको अपने, अ, बॉडी पार्ट्स में कहीं पर भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपका जहाँ पर भी kalapan है, गर्दन में और आपके कोहनी में है, है ना, या आपके पीठ में है, पैरों में, आप इसको कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। जहाँ पर भी आपका चेहरा बोलो या जो बॉडी, बॉडी पार्ट्स आपका जो काला हुआ है उसको आप इससे ठीक कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच, ठीक है। इसके अंदर वो गिर गया था छानते छानते, तो मैंने इसको फिर से पलटा के ना फिर से इसको छान लिया है। छानने के बाद हमको इसको क्या करना है, एक कटोरी में निकाल लेना है। तो मैं यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच इसको लूँगी। अगर आप इसको स्टोर करके रखना चाहते हो तो थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में इसको पीस लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर में इसको भर के रख लीजिए, और जब भी आपको लगाना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच के करीब ये पाउडर, और एक कटोरी में निकाल लेते हैं, साफ कटोरी में, ठीक है। और उसके बाद हमको इसको क्या करना है, इसको भिगा कर रखना है पाँच से दस मिनट, ठीक है। किसमें भिगाना है, देखिए आप सबसे पहले तो ले लीजिए कच्चा दूध, अगर आपको दूध सूट नहीं करता है तो आपको क्या करना है, गुलाब जल ले लेना है, ठीक है। इसको भिगाने के हिसाब से गुलाब जल ले लीजिए, एक चम्मच लिया है तो एक चम्मच ही हम इसमें दूध लेंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर आपको इसमें, अगर आपके घर में फ्रेश लीव है, कौन सा वाला, एलोवेरा का, तो आप उसको भी इसको काट कर उसका पीलापन निकाल कर उसमें मिक्स कर सकते हैं। लेकिन मैं रेडीमेड वाला ले रही हूँ, मार्केट वाला। ये मैं केसर और चंदन का यूज़ करती हूँ सबसे ज़्यादा, तो मैं इसमें आधा चम्मच के करीब इसको ऐड कर देती हूँ और अच्छी तरह मिक्स करके इसको अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। अब फेस पर कैसे अप्लाई करना है, देखिए सबसे पहला तो ये स्क्रब है, उसके पहले भी आपको क्या करना है, चेहरे पर अपना जो क्लींजिंग होता है ना उसको लगा लेना। जैसे कच्चा दूध ले लीजिए, उससे अपने चेहरे की जो गंदगी है ना उसको निकाल लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पर चेहरा धोकर आई हूँ और अब इसको आप ब्रश से चाहे अपने हाथों से किसी भी तरह इसको अपने फेस पर लगा सकते हो। इसको मैं ब्रश की सहायता से लगा ले रही हूँ और इसको पूरा सूखने देंगे हम। सूखने कब तक देंगे, 10 से 15 मिनट तक। आप इसको हफ्ते में 3 बार यूज़ करिए, 2 बार यूज़ करिए। जैसे आपको कहीं बाहर जाना है, ठीक है, और आपको लग रहा है कि आपका चेहरा जो है बिल्कुल डल पड़ा हुआ है, एकदम मुरझाया हुआ सा है, है ना, तब इसको आप इसको यूज़ कीजिए। या फिर हफ्ते में 2 बार 3 बार आप इसको लगा सकते हो और इसको पूरा अच्छी तरह से अपने फेस पर लगाकर सूखने दीजिए। सूखने के बाद आप इसको कैसे निकालना है, मतलब जब ये सूख जाए ना तो हाथ गीला कर लेना है पानी से, पानी से अपने चेहरे पर थोड़े से छींटे लगा लेने हैं और इसको फिर स्क्रब करना है, मतलब हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आपको अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। मसाज करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है, मान लीजिए दो से दो मिनट बहुत है, 2 मिनट मसाज कर लीजिए, क्योंकि हम इसको लगा कर रखेंगे वो भी हमारे चेहरे पर बहुत ज़्यादा ग्लो लाएगा उससे, है ना। तो हम इसको स्क्रब करेंगे धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में और फिर उसके बाद हमको इसको ठंडे पानी से चेहरा वॉश कर लेना है। आप ये याद रखिए, आपको बिल्कुल साबुन का यूज़ नहीं करना है। और आप देख सकते हैं एक ही बार में फेस कितना क्लीन हो गया, एकदम चमक उठा है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।